हे गाइस, ये देखिए high neck collar A line dress बनाया है मैंने। यहाँ पर हमारे बटन आ गए हैं। ये देखिए स्लीव्स में हमने कफ लगाए हैं, यहाँ पर भी बटन लगे हुए हैं और फ्रंट में हमने इस तरह से पैटर्न बनाए हैं। ठीक है, ये देखिए ये हमारा घेरा है इसका, पीछे हमने इलास्टिक भी डाले हैं फ्रेंड्स। ये देखिए एस और एम दोनों इसको वेयर कर सकते हैं। ठीक है, hey guys, welcome back to once again. ये देखिए, तो चलिए मैं इसको बताती हूँ आपको कैसे बना सकते हैं इसको आसानी से। लेकिन उससे पहले वीडियो को लाइक कर दीजिए फ्रेंड्स। आप लोग वीडियो को लाइक करते हैं तो मुझे अच्छा लगता है आगे भी वीडियो बनाने के लिए। तो चलिए इसको देख लेते हैं कैसे बना सकते हैं हम। ठीक है, ये देखिए फ्रेंड्स, मैंने ये कॉटन फैब्रिक लिया है। इस फैब्रिक पे फ्लावर की डिज़ाइन बनी हुई है हमारी। ये कॉटन फैब्रिक है। तो चलिए इसको हमारी लेंथ के हिसाब से और चेस्ट के हिसाब से इसको टेबल पर लगा लेते हैं। ठीक है, फिर आपको बताती हूँ मैं इसमें मेजरमेंट कैसे लगाएंगे। ये देखिए फ्रेंड्स, हमारी जितनी लेंथ थी वो अपर पार्ट की, उतनी मैंने इसको लेंथ में ले लिया है। ये हमारे फोर फोल्ड है। ओके, टू पीस है ये हमारे फ्रेंड्स। ये जो मेरी साइड है ये फोल्ड है। तो सबसे पहले हम यहाँ से एक सीधी लाइन लगा देते हैं यहाँ से। उसके बाद हम यहाँ पर शोल्डर लगाएंगे। मेरा जो शोल्डर है वो चौदह का है, उसका हाफ लगा देती हूँ मैं इस तरह से सेवन इंच पे, और एक इंच मैं इसमें एक्स्ट्रा ले रही हूँ फ्रेंड्स, क्योंकि हम इसमें collar लगा रहे हैं इसलिए। यहाँ से एक इंच पे एक निशान लगाते हैं, ये बैक पीस में हमारा उठेगा। ओके, ये देखिए इस तरह से। अब यहाँ से जितना हमारा शोल्डर था उसका हाफ लगा देते हैं सेवन इंच पे आर्म होल के लिए। देखिए फ्रेंड्स, ये मेरी फिफ्टीन इंच की लेंथ थी, इसमें मैंने टू इंच प्लस करके लिया था। ठीक है, जो हमने एक इंच अपर पार्ट के लिए उठा दिए हैं बैक पीस के लिए। अब यहाँ से इसको सीधा कर दिया है मैंने, और यहाँ से सेवन इंच का एक निशान लगा देते हैं, एक इंच पीछे कर दिया है मैंने। अब इसको सीधा कर देते हैं ऐसे। ये देखिए, अब यहाँ से चेस्ट का नाप लगा देते हैं। थर्टी सिक्स की मेरी चेस्ट है, उसका फोर्थ पार्ट निकाल कर यहाँ पर लगा देते हैं नाइन इंच पे। ठीक है, और यहाँ से मैं डेढ़ इंच ले रही हूँ फ्रेंड्स एक्स्ट्रा। हम आधा इंच पे सिलाई लगाएंगे क्योंकि हम इसमें बैक में इलास्टिक लगाने वाले हैं। ठीक है, आप चाहो तो इसको मार्जिन के हिसाब से भी रख सकते हैं। और यहाँ से भी अट्ठाईस की मेरी कमर है, उसका फोर्थ पार्ट यहाँ पर सेवन इंच पे लगा देते हैं। यहाँ से भी मैं डेढ़ इंच पे निशान लगाऊंगी, एक इंच मैं टक्स के लिए ले ली हूँ। ठीक है, अब देखिए इसको दोनों को इस तरह से सीधा कर देते हैं।
और यहाँ से शेप दे देंगे आर्म होल का इस तरह से। अब देखिए फ्रेंड्स, यहाँ से गले की चौड़ाई लगा देते हैं collar के लिए। नॉर्मली जो गला होता है हमारा वो तीन इंच का होता है, पर इसमें हम ज़्यादा लगाएंगे, ठीक है। तो ये देखिए मैं साढ़े तीन इंच का इसमें चौड़ाई लगा रही हूँ collar के लिए, ठीक है, क्योंकि हमें चौड़ाई में बढ़ाना होता है। यहाँ से आप शोल्डर गिरा देते हैं इस तरह से एक इंच पे, हमने एक इंच का जो मार्जिन लगाए थे, यहाँ से फ्रंट का शोल्डर गिराएंगे, ठीक है। ओके फ्रेंड्स, ये हमारा बैक है, ये हमारा फ्रंट है, ठीक है। अब देखिए इसको इस तरह से काट देते हैं। सबसे पहले हम बैक पीस काटेंगे फ्रेंड्स, उसके बाद हम फ्रंट में नेक का शेप लगाकर फिर फ्रंट काटेंगे, ठीक है। ये देखिए, अब इसमें से बैक पीस को हटा देते हैं इस तरह से गले का निशान लगाकर। जो एक इंच का मैंने निशान लगाया था उसी में मैंने इसको शेप दे दिया है फ्रेंड्स। अब देखिए फ्रंट का नेक लगाती हूँ मैं तीन इंच पे। तीन इंच मैंने लिया हमें फ्रेंड्स नेक का शेप, ये देखिए इस तरह से। तो सबसे पहले बैक नेक काट देते हैं इस तरह से। इसके बाद हम इसमें बैक पीस जो है हमारा वो हटा देते हैं। इसके बाद हम फ्रंट का नेक काटेंगे। ये देखिए, ये देखिए फ्रेंड्स, ये हमारा फ्रंट है, ठीक है। यहाँ से हम नेक काट देते हैं, ये देखिए। इसके बाद हम शोल्डर काट देंगे, इसके बाद हम आर्म होल काट देंगे फ्रंट का, ठीक है। अब ये जो हमारा फ्रंट पीस है ये भी रेडी हो गया। ओके, ये देखिए। अब यहाँ से हम टक्स का निशान लगा देते हैं। ये देखिए फ्रेंड्स, मैं यहाँ से तीन इंच पे टक्स का निशान लगा रही हूँ। ये देखिए फ्रेंड्स, अब हम दोनों तरफ से हाफ इंच का इस तरह से निशान लगाकर इसको, ये देखिए फ्रेंड्स, टक्स का जो लेंथ ले रही हूँ मैं वो साढ़े पाँच इंच का ले रही हूँ, ठीक है। अब जो हमने आधा इंच का जो निशान लगाए हैं हाफ इंच का, उसको इस पे मिला देते हैं इस तरह से। ये देखिए, ये हमारा टक्स का जो निशान है ये बन चुका है, ठीक है। अब इस निशान को हम पीछे भी इसी तरह से कॉपी करेंगे और बैक पीस में भी इसी तरह से टक्स का निशान ले लेंगे, ठीक है। अब चलिए फ्रेंड्स स्लीव्स काटते हैं। ये देखिए मैंने स्लीव्स के लिए इस तरह से टू पीस ले लिया है। टू स्लीव्स है हमारी, जो मेरी साइड है ये फोल्डेड साइड है। यहाँ से एक सीधी लाइन लगा देते हैं और यहाँ से देखिए फ्रेंड्स, मेरी सत्रह इंच की स्लीव्स है, इसमें मैंने एक इंच प्लस करके ले लिया है, ठीक है। इसमें हम कफ लगाने वाले हैं, नीचे से आधा इंच जाएगा और ऊपर से आधा इंच जाएगा, इसलिए मैंने इसको एक इंच पे ही हमारा मार्जिन लिया है, ठीक है।
अब देखिए यहाँ से मैं साढ़े तीन इंच पे डाउन कर रही हूँ यहाँ से। अब ये देखिए फ्रेंड्स, ये जो हमारा चेस्ट का चौथा भाग होता है वो यहाँ से मैंने लगा लिया है, ठीक है, नाइन इंच पे। हमने एक इंच शोल्डर में बढ़ा दिए हैं तो ये हमारा बराबर हो जाएगा फ्रेंड्स। इसमें मैंने कुछ माइनस नहीं किया है, ठीक है। और यहाँ से मैं शेप दे देती हूँ इस तरह से। अब यहाँ से हम स्लीव्स राउंड लगा देते हैं। देखिए फ्रेंड्स, मेरी जो स्लीव्स है वो नाइन इंच की है, इसका हाफ मैं यहाँ पर लगा देती हूँ साढ़े चार इंच पे, ठीक है। इसमें भी हम डेढ़ इंच का एक मार्जिन ले लेंगे, ठीक है फ्रेंड्स। और यहाँ से शेप दे देंगे इसको इस तरह से। अब इसको काट देते हैं फ्रेंड्स। स्लीव्स हमारी रेडी हो चुकी है। यहाँ से मैंने नोच लगा दिया है सेंटर का। देखिए फ्रेंड्स, अब इसको इस तरह से खोल देते हैं स्लीव्स को और यहाँ से फ्रंट का जो हमारा शेप है वो दे देते हैं। ये देखिए फ्रेंड्स, ये हमारा राइट साइड फैब्रिक है। यहाँ से शेप दे देते हैं हम इस तरह से। अब इसको काट देते हैं यहाँ से और यहाँ से हम एक नोचेस लगा देंगे ताकि ये हमें पता रहे ये हमारा फ्रंट में जाएगा, ठीक है। ये देखिए हमारी स्लीव जो है कट चुकी है। अब इसका घेरा काटेंगे फ्रेंड्स, ठीक है। ये देखिए मैंने घेरे के लिए इस तरह से फैब्रिक को फोल्ड कर लिया है, ठीक है। ये जो मेरी साइड है ये फोल्ड साइड है फ्रेंड्स, जो हमारी किनारी है वो इस इस तरफ है, ठीक है। देखिए ये फोर लेयर है, ठीक है। नीचे से जो है वो फोल्ड है फ्रेंड्स। जितनी मेरी लेंथ थी उतना मैंने इसको फोल्ड कर लिया है। देखिए फ्रेंड्स, अब यहाँ से हम अपर पार्ट का माइनस कर देंगे। फिफ्टीन इंच की मेरी अपर पार्ट था, इसको मैंने ऊपर से माइनस कर दिया है। और यहाँ से मेरी फोर्टी टू की लेंथ है, इसमें मैंने तीन इंच प्लस करके यहाँ पर ले लिया है, ठीक है। अब देखिए यहाँ से हम कमर का निशान लगा देते हैं। जो हमारी कमर थी उसका फोर्थ पार्ट निकालकर मैंने सेवन इंच पे यहाँ पे लगा दिया है और डेढ़ इंच जो हमने एक्स्ट्रा लगाए थे वो डेढ़ इंच का मैंने यहाँ पर ले लिया है, ठीक है। अब देखिए यहाँ से मैं चार इंच पे एक निशान लगा रही हूँ शेप देने के लिए। अब इन दोनों को इस तरह से मिला देंगे ऐसे, ये देखिए इस तरह से, ठीक है। ये देखिए मैंने मिला दिया है अभी। अब देखिए फ्रेंड्स, नीचे से इस तरह से हम हमने जो चार इंच का निशान लगाए थे इसको शेप दे देंगे इस तरह से, ठीक है। तो यह हमारा राउंड में अच्छे से बैठ जाएगा, ठीक है। ये देखिए अब इसको काट देते हैं। हमारा जो घेरा है वो रेडी हो चुका है अभी, ठीक है।
वीडियो के आखिर तक बने रहें फ्रेंड्स, और वीडियो पसंद आ रही है तो लाइक ज़रूर करें और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब भी ज़रूर करें फ्रेंड्स। ये देखिए अब जो हमारा घेरा है वो कट चुका है इस तरह से। देखिए हमारा घेरा जो है रेडी हो चुका है। अब किस अब इसकी stitching करते हैं फ्रेंड्स। देखिए जो हमारा बचा हुआ कपड़ा है इसको हमें संभाल कर रखना है क्योंकि हमें इसमें कफ निकालेंगे, ठीक है। ये देखिए फ्रेंड्स, सबसे पहले मैं इसको टक्स को सिलाई लगा देती हूँ। मैंने दोनों तरफ इसका निशान ले लिया है। उसके बाद हम इस तरह से फ्रंट का पैटर्न बनाएंगे, ठीक है। इस तरह से मैं टक्स को सिलाई कर देती हूँ। ये देखिए मैंने टक्स को लगा लिया है इस तरह से। ये देखिए दोनों पीस में मैंने इस तरह से टक्स का निशान लगाकर सिलाई कर दिया है। अब यहाँ का हमारा जो फ्रंट का पैटर्न है ये बनाएंगे, ठीक है। ये देखिए फ्रेंड्स, इस तरह से मैंने एक पीस ले लिया है इस तरह से। ये देखिए अब हमें यहाँ पर लगाना है इसको इस तरह से। ये देखिए फ्रेंड्स, ये जो मैंने लिया है ये सेवन इंच की इसकी चौड़ाई है, ठीक है, और इसकी जो लेंथ है उसकी टेन इंच की है, ठीक है। अब इसको यहाँ से साइड से हाफ इंच पे सिलाई लगा देते हैं, ठीक है। दोनों तरफ से सिलाई लगाना है हमें। ये देखिए इस तरह से। अब हम इसको सीधा कर देते हैं फ्रेंड्स। इसका जो कोना है इसको थोड़ा सा कपड़ा काट देते हैं तो ये हमारा जो कोना है वो अच्छे से सीधा हो जाएगा। ये देखिए इस तरह से, ये देखिए ऐसे। अब ये हमारा सीधा हो चुका है। मैं आपको बता देती हूँ ये कैसे लगेगा। ये देखिए यहाँ से हमें सेंटर मिलाकर लगा देना है, ठीक है। अब इसके जो साइड का जो हमारा बटन लगे हुए हैं उस वाले को बनाते हैं फ्रेंड्स। देखिए उसके लिए मैंने इस तरह का फैब्रिक लिया है। जितनी हमारी बेल्ट थी उतना ही मैंने फैब्रिक लिया है फ्रेंड्स। ये देखिए इस तरह से तीन इंच का ये हमारा बेल्ट ये जो हमने बनाए, और आधा इंच मैंने एक्स्ट्रा ले लिया है मार्जिन के लिए, ठीक है। ये सिल के उतना ही हो जाएगा। अब यहाँ से सबसे पहले इसको फोल्ड करके यहाँ से एक शेप में काट लेते हैं इस तरह से। ये देखिए ऐसे। अब हमें हाफ इंच पे इस तरह से सिलाई लगा देना है। जिस तरह का हमने शेप काटे हैं बिल्कुल उसी तरह से। ये देखिए मैंने सिलाई लगा दिया है। इसके जो नोक है उसके काट देते हैं ताकि ये हमारा अच्छे से फोल्ड हो जाए। ये देखिए मैंने सीधा कर दिया है इसको। इसके नोक भी निकाल लेंगे अच्छे से। ये देखिए हमें इस तरह से ये मैंने रेडी कर लिया है जो दूसरा पीस है, ओके। ये आपको दिखाने के लिए मैंने इसको बनाया फ्रेंड्स, ठीक है। बिल्कुल हमें इस तरह से रेडी कर लेना है। देखिए हमारे सारे पीस रेडी हो चुके हैं अभी। अब इसका सेंटर निकाल कर बीचों बीच हम यहाँ पर लगा देते हैं, ठीक है। ये देखिए इस तरह से। अब इस पे एक सिलाई लगा देंगे।
अब हम पिन हमने लगा लिए हैं, इस पे एक सिलाई लगा देंगे, ठीक है। ये देखिए मैंने सिलाई लगा दिया है अभी। अब ये जो साइड की हम हमने लगा बनाए हैं इसको लगाएंगे अभी, ठीक है। ये देखिए फ्रेंड्स, इसको कैसे रखना है, इसको एक इंच हम अंदर की तरफ ले लेंगे, ठीक है। इसके लेवल में हम इसको रख देंगे। देखिए ये एकदम परफेक्ट आ रहा है हमारा। अब यहाँ से सिलाई लगा देंगे, ठीक है। ये देखिए इस तरह से हमें लेवल में रखना है फ्रेंड्स दोनों। इसको भी बिल्कुल इसी तरह से रखेंगे, एक इंच अंदर ले लेंगे इस तरह से और इस तरह से लेवल में रखेंगे और यहाँ से सिलाई लगा देंगे, ठीक है। देखिए हमने दोनों लगा लिए हैं। अब इसको जो एक्स्ट्रा कपड़ा है उसको काट देते हैं। ये देखिए इस तरह से, ठीक है। अब ये रेडी हो चुके हैं फ्रेंड्स। अब इसका शोल्डर लगा देते हैं। बैक पीस लेके हम इसका शोल्डर को जोड़ देंगे। वीडियो के एंड तक बने रहे फ्रेंड्स, आपको अच्छे से समझ में आ जाएगा, ठीक है। ये देखिए हमने शोल्डर जोड़ लिया है अभी, ठीक है। ये देखिए फ्रेंड्स, अब यहाँ से इसका घेरा लगा देते हैं फ्रेंड्स, ठीक है। देखिए सेंटर मिलाएंगे हम इसका दोनों का। इसको हटाकर ही लगाना है हमें फ्रेंड्स, क्योंकि ये कभी सिलाई में भी आ सकता है, ठीक है। जो हमने पैटर्न बनाए हैं उसको हटाकर इसको जोड़ लेंगे। ये देखिए फ्रेंड्स, दोनों घेर मैंने इस तरह से जोड़ दिए हैं, ठीक है। ये देखिए, अब चलिए फ्रेंड्स इसकी स्लीव्स को लगा देते हैं। इसका कफ बनाते हैं सबसे पहले। देखिए फ्रेंड्स, कफ बनाने के लिए मैंने इस तरह से कपड़ा ले लिया है, एक्स्ट्रा ही लिया है मैंने, बाद में इसको हम काट के हटाएंगे, ठीक है। ये देखिए फ्रेंड्स, साढ़े तीन इंच का मैंने लिया है ये कफ। यहाँ से हम एक शेप दे देते हैं इस तरह से, देखिए जैसे मैं दे रही हूँ शेप, और यहाँ से हाफ इंच एक्स्ट्रा कपड़ा छोड़कर काट देते हैं इसको, ठीक है। ये हमारे फ्रंट में आएगा फ्रेंड्स और ये हमारे साइड में जाएगा, ठीक है। अब हमें इसमें सिलाई लगाना है। इस तरह के हमें आठ पीस निकालने हैं फ्रेंड्स, ठीक है। इस तरह के आठ पीस हमें निकालने हैं। ये देखिए डबल करके मैंने इस तरह से आठ पीस मैंने निकाल दिए हैं, ठीक है। एक स्लीव्स में हमारे दो लग जाएंगे। देखिए सिलाई लगा दिया है मैंने। ये देखिए इस तरह से मैं सीधा कर देती हूँ, आपको दिखा देती हूँ सीधा करके।
देखिए फ्रेंड्स, इसको भी मैं सीधा करके आपको दिखा देती हूँ, ठीक है। ये देखिए इस तरह से हमें सीधा करना है, इसकी नोक निकालना है अच्छे से। इसको मैं आयरन कर देती हूँ फ्रेंड्स। देखिए ये इस तरह से लगेगा हमारी स्लीव्स में। आयरन करके मैं दिखा देती हूँ। देखिए मैं इसको अच्छे से आयरन कर दिया है। अब ये पीस जो है हमारे रेडी हो चुके हैं। दो पीस हम साइड में रख देते हैं और दो पीस हम इस तरह से ले लेंगे। देखिए मैं लगा के दिखा देती हूँ आपको। ये देखिए फ्रेंड्स, इस तरह से हमारे पीस लग जाएंगे, ठीक है, स्लीव्स में। तो सबसे पहले हम इसको यहाँ से एक सेंटर निकालते हैं, देखिए इस तरह से, और इसको उल्टा कर लेते हैं स्लीव्स को। ये देखिए उल्टे पे हमें रखना है ऐसे, ठीक है, सेंटर में। देखिए फ्रेंड्स, यहाँ से मैंने पाँव इंच पे एक सिलाई लगाया है। जो हमने पहले पैटर्न बनाए हैं उसमें भी मैंने ऐसे ही लगाया है, आपको दिखा नहीं पाई मैंने, ठीक है। ये देखिए सेंटर में मैंने लगाकर इस तरह से पिन लगा दिया है। इसको भी इस तरह से लगा देते हैं। अब यहाँ से हम हाफ इंच की एक सिलाई लगा देते हैं, ठीक है। उल्टे कपड़े पे लगाया है मैंने फ्रेंड्स। देखिए इस तरह से हाफ इंच पे मैं सिलाई लगा देती हूँ। फिर हम इसको आगे की साइड फोल्ड कर देंगे। ये देखिए इस तरह से। देखिए मैं आपको दिखा देती हूँ इसको फोल्ड करके ये कैसे दिखाई देगा, ठीक है। ये देखिए इस तरह से हमें आगे की ओर इसको डालना है। तो सबसे पहले मैं यहाँ से भी एक सिलाई लगा देती हूँ ताकि ये फोल्ड होने में आसान हो जाए। ये देखिए इस तरह से। ये देखिए फ्रेंड्स, अब हम इसको आगे की ओर इस तरह से लगाकर ऊपर से एक हाफ पौना इंच पे सिलाई लगा देंगे, ठीक है, यहाँ से। उसके बाद जो एक्स्ट्रा कपड़ा है उसको हम काट देंगे फ्रेंड्स, ठीक है। देखिए फ्रेंड्स, दूसरी जो स्लीव्स है उसमें भी मैं ऐसे ही लगा दूंगी, ठीक है, फिर आपको बताऊंगी। ओके, देखिए अब हमारी सिलाई लग चुकी है और जो एक्स्ट्रा है उसको काट देते हैं यहाँ से। ये देखिए अब जो कफ है हमारे वो रेडी हो चुके हैं फ्रेंड्स। ये देखिए यहाँ से हमारे बटन लग जाएंगे सेंटर में, ठीक है। अब जो दूसरी स्लीव्स है उसको मैं लगाकर आपको दिखा देती हूँ, ठीक है। देखिए फ्रेंड, दोनों स्लीव जो है हमारी वो रेडी हो चुकी है। ये देखिए अब इसको मैं टॉप में लगा दूंगी यहाँ से, फिर मैं आपको दिखाऊंगी फ्रेंड्स collar कैसे लगाते हैं। देखिए मैंने स्लीव जो है वो रेडी कर लिए हैं इस तरह से। अब इसका collar लगाते हैं फ्रेंड्स। देखिए देखिए फ्रेंड्स, यहाँ से मैंने शोल्डर में हाफ इंच का जो है इसकी सिलाई जो है खोल दी है, ठीक है। यहाँ से हमें collar लगाना है। इसको नापेंगे सबसे पहले। जो मेरा collar है वो ट्वेंटी इंच का है, ट्वेंटी वन इंच का है फ्रेंड्स, ठीक है। आप इसको नाप लेकर भी लगा सकते हैं।
इस तरह से हेड पे आप इंची टेप को रख दीजिए, ठीक है। इसका राउंड जो है वो ले लीजिए। मेरा जो हेड का राउंड है वो इक्कीस इंच पे है फ्रेंड्स, ठीक है। देखिए इसको नाप देते हैं इस तरह से। देखिए फ्रेंड्स ये साढ़े अठ साढ़े अट्ठारह इंच पे आ रहा है, हमें चाहिए इक्कीस इंच का, ठीक है। तो देखिए मैं इसको बढ़ाते कैसे हैं ये आपको दिखा देती हूँ। इस तरह से शोल्डर पकड़ेंगे, इसको हमें चौड़ाई में काटना है फ्रेंड्स, ओके। इसको डीप नहीं करना है, ठीक है। देखिए यहाँ से हाफ इंच पे इस तरह से काट देते हैं, तो ये सिलने के बाद जो है हमारा इक्कीस इंच पे आ जाएगा, ठीक है। ये देखिए इस तरह से मैंने हाफ इंच पे ऐसे काट दिया है। ये देखिए ये साढ़े अठारह इंच था, हमने हाफ इंच पे काट दिया है, तो ये साढ़े उन्नीस इंच पे आ जाएगा। और ये सिलने के बाद जो है इक्कीस इंच पे बिल्कुल परफेक्टली आ जाएगा, ठीक है। देखिए हमें चौड़ाई में ही बनाना है, ना कि हमें इसको गहराई में काटना है, ठीक है। जितना आपका collar कम पड़ता है उतना आप इसको चौड़ाई में ही काट लें। देखिए फ्रेंड्स इस तरह से मैंने इक्कीस इंच का हमारा collar था, ये छः इंच की चौड़ाई है इसकी, ठीक है। और जो इक्कीस इंच का हमारा जो collar था उसमें मैंने टू इंच एक्स्ट्रा फैब्रिक लिया है फ्रेंड्स। हमारा दोनों साइड से जो है हाफ इंच पे सिलाई में जाएगा और एक इंच जो है हमें इसको चढ़ाना है बटन के लिए, ठीक है। एंड तक देखे रहें देखते रहें फ्रेंड्स, आपको समझ आ जाएगा, ठीक है। इस तरह से हाफ इंच पे सिलाई लगाते हुए हम collar को रेडी कर लेंगे। देखिए जिस तरह से मैं आपको दिखा रही हूँ, और यहाँ से हाफ इंच पे उतार देंगे नीचे, जो हमारा collar है वो रेडी हो जाएगा। ये देखिए इस तरह से। अब इसके जो कोने हैं इस तरह से काट देते हैं ऐसे। अब इसको सीधा कर देते हैं। ये कोने हमें अच्छे से निकालना है फ्रेंड्स। ये देखिए इस तरह से। देखिए अब ये collar हमारा रेडी हो चुका है। अब इसमें लगा देंगे फ्रेंड्स, जहाँ से हमने ओपन किया था हाफ इंच का, शोल्डर में हमने हाफ इंच का ओपन किया था, ठीक है। अब यहाँ से इसको लगाना शुरू करते हैं, ठीक है। थोड़ा सा इसको ओपन कर देते हैं यहाँ से हाफ इंच पे, जिस तरह से हमने शोल्डर ओपन किए थे, देखिए इस तरह से। अब यहाँ से हम इसको दोनों को लगाना शुरू करेंगे, ठीक है। ये देखिए पूरे राउंड में हम इसको लगाते हुए लेके आएंगे। फिर उसके बाद मैं आपको दिखाती हूँ आगे का प्रोसीजर, देखते रहिए। देखिए फ्रेंड्स पूरा मैंने राउंड में सिलाई लगाकर यहाँ तक लेकर आई हूँ।
ये देखिए अब ये यहाँ से हमारा सवा इंच एक्स्ट्रा है, ठीक है। ये देखिए बिल्कुल कंफ्यूज मत होइए फ्रेंड्स, ये जो एक्स्ट्रा आ गया है हमारा यहाँ से, इसको फोल्ड करके ऐसे सिलाई लगाएंगे। उसके बाद जो है जो हमारा एक्स्ट्रा है ये देखिए इसको ऐसे रखते हुए हमें सिलाई लगाना है, इसको चढ़ाना है एक इंच ऊपर हमें, ठीक है। देखिए फ्रेंड्स पूरा मैंने इस तरह से राउंड में सिलाई लगाते हुए ये रुकाया है आपको दिखाने के लिए। ये जो हमारा एक्स्ट्रा हो रहा था इसको इस पे रख देंगे, ठीक है। देखिए इस पे ऐसे रखते हुए इसको सिलाई लगा देंगे। ये देखिए फ्रेंड्स इस तरह से एक इंच सौ जो सवा इंच हमारा एक्स्ट्रा हुआ था इसको मैंने ऊपर चढ़ा दिया है। अब आपको समझ में आया होगा, ओके। अब देखिए फ्रेंड्स हम साइड की सिलाई लगाएंगे, पर उससे पहले हम पीछे बेल्ट लगाएंगे। देखिए ये बैक पीस मैंने ले लिया है इस तरह से। बैक में हम इलास्टिक लगाएंगे फ्रेंड्स। ये देखिए ढाई इंच चौड़ाई मैंने इस तरह से फैब्रिक को ले लिया है, ठीक है। जितना हमारा बैक है उतने उतने में मैंने इस तरह से दो इंच कम लिया है फ्रेंड्स। यहाँ से एक इंच का फैब्रिक छोड़ते हुए हमें साइड से सिलाई लगाना है। देखिए मैं आपको लगा कर दिखा देती हूँ। ये देखिए इस तरह से हमें फोल्ड करना है फ्रेंड्स पहले से, ठीक है। ये देखिए आपको दिखा देती हूँ मैं। यहाँ से मैंने इस तरह से फोल्ड करते हुए एक इंच फैब्रिक को छोड़ते हुए इस तरह से हमें सिलाई लगाना है, ठीक है। जहाँ से हमने घेरा जोड़े थे वहाँ से लगा रही हूँ मैं। ये देखिए इसी बीच में हमें इलास्टिक भी इसी इसी में लगाना है फ्रेंड्स। देखते रहिए, मैं आपको लगा कर दिखा देती हूँ। हाफ इंच फोल्ड कर रही हूँ फ्रेंड्स मैं। ये देखिए ऐसे देखिए हमारा एंडिंग पे आ गया है यहाँ पर। अब यहाँ पर हमें सुई को रुकाना है नोक पर इसके। ये देखिए यहाँ पर। अब यहाँ से हम इलास्टिक रखेंगे इसके अंदर। ये देखिए इस तरह से हमें इलास्टिक को रखते हुए यहाँ से पक्का कर देना है, ठीक है। देखिए यहाँ पर इस तरह से मैंने पक्का कर दिया है। अब यहाँ से इसको फोल्ड कर देते हैं हाफ इंच पे। ये देखिए ऐसे इस तरह से फोल्ड करते हुए दूसरी साइड भी सिलाई लगा देंगे, ठीक है। ये देखिए बहुत आसान तरीका बताया है फ्रेंड्स मैंने। ये देखिए इस तरह से हम हाफ इंच पे फोल्ड करते हुए पूरे में सिलाई लगा देंगे, ठीक है। इलास्टिक को अंदर की ओर हमें धकेलते रहना है, वरना ये इलास्टिक जो है हमारी सिलाई में आ सकती है। देखिए हमारी एंडिंग आ गई है अभी। यहाँ से इसको पक्का कर देते हैं, ठीक है।
अब देखिए फ्रेंड्स, हमें सेवन इंच का इलास्टिक लगाना है। जितनी हमारी कमर की चौथा भाग था उतना हमें इलास्टिक इसमें लगाना है, ठीक है। देखिए सेवन इंच पे क्या कर रही हूँ मैं, इसको खींचते हुए इस तरह से। ये नहीं निकलेगी फ्रेंड्स, क्योंकि हमने इसके पॉइंट को जो है सिलाई लगा दिया था, तो ये नहीं निकलेगी। देखिए इस तरह से। अब इसको सेवन इंच पे करके काट देते हैं यहाँ से। देखिए सेवन इंच पे आ गई है ये हमारी। अब यहाँ से इसको काट देते हैं। ये देखिए काट दिया है मैंने। अब इसको यहाँ से इस तरह से रखते हुए फैब्रिक पे पक्का कर देते हैं यहाँ से, ठीक है, जिस तरह से हमने फर्स्ट में किए थे। ये देखिए ऐसे इसको मैंने अभी पक्का कर दिया है। ये देखिए फ्रेंड्स, हमारी इलास्टिक भी लग चुकी है। अब इसकी साइड की सिलाई लगाते हैं फ्रेंड्स, ठीक है। हाफ इंच पे सिलाई लगाना है हमें, ओके। ये देखिए इस तरह से हाफ इंच पे हम इसको सिलाई लगा देंगे, ठीक है। एस और एम दोनों पहन सकते हैं फ्रेंड्स इसको। हमेशा मुझे क्वेश्चन पूछा जाता है ये किस नाप का है, ओके। ये देखिए हाफ इंच पे मैंने इस तरह से सिलाई लगा दी हूँ। अब इसके घेरे में सिलाई लगाएंगे। यहाँ से सबसे पहले सिंगल फोल्ड करेंगे, इस तरह से डबल फोल्ड करके यहाँ पर सिलाई लगा देंगे। उसके बाद मैं आपको दिखाती हूँ फ्रेंड्स इसको रेडी करके। तो मिलती हूँ मैं नेक्स्ट वीडियो में फ्रेंड्स, तब तक के लिए अपना ख्याल रखें। बाय, अल्लाह हाफिज़।